मित्रों, क्या आप India में घर बैठे अमेरिका की कंपनी के शेयर खरीद सकते हैं? जवाब है हाँ। और ऐसे तीन तरीकों में से एक तरीके पर सेबी ने बैन लगाया है, इस टॉपिक को हम समझेंगे। हाँ तो मित्रों, इकोनॉमी में एक नया टर्म चर्चा में है, ओवरसीज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, और सेबी ने किस कारण से उसको बैन कर दिया है, टेम्पररी सस्पेंड करा दिया। हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि पिछले तीन साल से UPSC को शेयर बाजार में थोड़ा एडवांस लेवल का पूछने की इच्छा हो गई है। क्या भारत में बैठ के आप अमेरिका की कंपनियों के शेयर खरीद सकते हैं, जैसे Apple, Tesla, Microsoft? Can you buy US company shares from India? जवाब है हाँ। उसके तीन तरीके हैं। पहला, आप अमेरिका में जाओ और जैसे India में ये ज़ीरोधा, मोतीलाल ओसवाल, शेर खान वगैरह ब्रोकर्स हैं, वहाँ आप अकाउंट खोलते हैं, उसकी मदद से शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं। तो ऐसे अमेरिका में भी ब्रोकर होंगे, वहाँ जाके आप अकाउंट खोलो और दे दनादन शेयर खरीदो अमेरिकी कंपनियों के। दूसरा तरीका है, गुजरात में है गिफ्ट सिटी, जो कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर है। वहाँ पर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने एक सिस्टम बनाई है कि वहाँ आप कुछ रसीद में पैसा डालोगे और वहाँ से इनडायरेक्टली वो अमेरिका की कंपनियों के शेयर आप खरीद सकते हैं। वो मामला क्या है वो किसी दिन और अलग वीडियो बनाएंगे। तीसरा तरीका है कि आप India के कुछ म्यूचुअल फंड्स के अंदर पैसा इन्वेस्ट करो, जो कि ये बोले कि हम आपका पैसा ओवरसीज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में डालेंगे या सीधा ही एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट कंपनियों के अंदर डालेंगे। So there are three methods. अब यहाँ पर ये जो तीसरी मेथड है कि इंडियन म्यूचुअल फंड में पैसा डालो और वहाँ से ओवरसीज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में जाएगा, वहाँ थोड़ी आग लगी है और उसके चलते सेबी ने इस पर कुछ पाबंदियाँ लगाई है। समझते हैं, भारत में मान लीजिए 140 करोड़ आबादी है, उसके अंदर मान लीजिए 94 करोड़ वोटर्स हैं, उसके अंदर से 11 करोड़ ऐसे हैं जो कि उनके पास डीमैट अकाउंट है, मतलब कि वो शेयर मार्केट के अंदर बाइंग सेलिंग का काम करते हैं। अब आप सोचो ये सारे के सारे 11 करोड़ लोग अपना पैसा लेके अमेरिका भाग जाएं। अभी आप समझो कि हर एक इन्वेस्टर दे दनादन अपना पैसा India से रुपये में डॉलर में कन्वर्ट करा के भाग जाएगा, तो फिर तो रुपी डॉलर का जो सप्लाई है वो मिसमैच हो जाएगा और उसके चलते डॉलर बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। तो RBI इस पे पाबंदी लगाती है कि दे दनादन आप जितना चाहे उतना पैसा India से अमेरिका नहीं ले जा सकते। हाँ, तो ये तकलीफ हो सकती है कि अगर सभी लोग रुपये को डॉलर में कन्वर्ट करके अमेरिका भागना शुरू करे तो डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी, जिस भी चीज़ की डिमांड बढ़ती है वो महंगा हो जाता है। तो वन डॉलर जो पहले सेवेंटी फाइव रुपये में मिलता हो, फिर एटी फाइव रुपये में, फिर नाइन्टी फाइव रुपये में, तो भाई ये तो डॉलर तो मजबूत होने लगा, रुपया कमज़ोर होने लगा, जो कि अपने इंपोर्टर्स के लिए अच्छी बात नहीं होगी। जब भी हम बाहर से ये क्रूड ऑयल मंगवाएंगे, पेट्रोल डीजल महंगा हो जाएगा वगैरह। इसलिए रिजर्व बैंक ने FEMA, foreign exchange management act, FEMA कानून के तहत कुछ पाबंदियां लगाई है, लिमिट्स लगाई है कि भारत से आप कितना पैसा बाहर ले जा सकते हैं। How much money can you take out from India. अगर कोई एक इंडिविजुअल इंसान है तो ढाई लाख डॉलर हर साल बाहर ले जा सकता है। फिर उसका उसको शेयर खरीदना है, बॉन्ड खरीदना है, बच्चों की स्कूल फीस देनी है, जो कर दे। That is called liberalised remittance scheme, LRS scheme. अगर कोई म्यूचुअल फंड भारत का है, जैसे टाटा म्यूचुअल फंड, वो सीधा ही कोई फॉरेन कंपनियों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जैसे एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, तो वो सेवन बिलियन डॉलर्स ले जा सकते हैं।
तीसरा, ये म्यूचुअल फंड ओवरसीज़ के एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के अंदर पैसा डालना चाहें तो वो मैक्सिमम वन बिलियन डॉलर ले जा सकते हैं। अब तकलीफ क्या हो रही है कि जो वन बिलियन डॉलर का कोटा है वो लगभग 95 परसेंट तक भरने को आया है, इसलिए RBI को डर लगा। RBI ने सेबी को बोला कि म्यूचुअल फंड को तो तुम रेगुलेट करते हो, तुम बोलो। तो सेबी ने ये कहा है सभी म्यूचुअल फंड्स को कि देखो, ये आप इन्वेस्टर से जो भी पैसा ले रहे हो ये बोल के कि ओवरसीज़ एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में डालेंगे तो फर्स्ट अप्रैल 2024 से ये लेना बंद करो, टेम्पररी इसको सस्पेंड करो जब तक कि ये सब सेटल नहीं हो जाता। और दूसरा कि मान लीजिए कोई प्रेजेंट इन्वेस्टर है वो एग्जिट कर जाए कि उसने पैसा डाला और वो निकाल के भाग रहा है, तो वापस ये क्या कोटा जो था वो थोड़ा नीचे उतर जाएगा, जो पानी की बाढ़ या डैम का लेवल क्रॉस होने वाला था। तो अगर कोई एग्जिस्टिंग म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर अपना पैसा रिडेम्पशन में निकाल लेता है तो फिर वो म्यूचुअल फंड वाला किसी और इन्वेस्टर से थोड़ा और पैसा लेके वापस ये गेम खेल सकता है। तो टेम्पररी ये ओवरसीज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड को इस कारण से बैन किया गया, पॉज किया गया, स्थगित किया गया। इसमें अभी और भी आयाम समझने हैं, लेकिन समझिए कि ऐसे यूट्यूब पर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए पर वो सब बिखरा बिखरा रहता है। सिस्टमेटिक और स्ट्रक्चर तरीके से पूरे साल की इकोनॉमी के फ्री में मैं अपडेट प्रोवाइड कर रहा हूँ। उस सीरीज़ का नाम है Win24. ऑलरेडी चार क्लास हो चुके हैं, सौ पेज का हैंडआउट भी फ्री में अपलोड हो चुका है। मतलब ऐसे हवा में बोल बच्चे नहीं, असल में हैंडआउट और सब है जो आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी सीरीज़ में नेक्स्ट क्लास अगले मंगलवार सेकंड अप्रैल रात को नौ बजे होने वाला है। Link is in the description, take benefit of it. और इसके अलावा UPSC की आप सिस्टमेटिकली तैयारी करना चाहते हैं तो होली धमाका ऑफर के चलते फिफ्टी परसेंट ऑफ और छः महीने का एक्सटेंड तो है ही। साथ ही साथ मान लीजिए आप दिल्ली या प्रयागराज में रहते हैं और घर पे आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता, लाइब्रेरी में जाके पढ़ना है, तो भी Unacademy के वहाँ पर सेंटर हैं, सुकून से आके पढ़ो, फिजिकल तरीके से मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं, डाउट रेजोल्यूशन के लिए उधर मेंटर्स भी बैठे हैं। और इसके अलावा भी बाकी सब पढ़ाई, live classes by top educators, notes वगैरह तो है ही। तो take benefit of it, link is in the description, discount code is mrunal dot O R G. खैर मैं वापस आता हूँ। अब हमें समझना है कि ये एक्सचेंज ट्रेडेड फंड असल में चीज़ क्या है। अदानी को अपनी कंपनी शुरू करने के लिए पहली बार अगर जनता से पैसा लेना हो शेयर के रूप में तो इनिशियल पब्लिक ऑफर, फिर फ्यूचर में दोबारा चाहिए तो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर। तो उस तरह से ये जो फ्रेश पेटी पैक फर्स्ट टाइम अपने शेयर्स इशू करते हैं वो है प्राइमरी मार्केट। उधर बीड़े मास्टर ने शेयर खरीदा, फिर उसको मज़ा नहीं आ रहा है, उसको एग्जिट करना है तो वो जेठालाल को बेच के निकल गया, तो ये हो गया सेकेंडरी मार्केट। सेकेंडरी मार्केट में क्या चल रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, क्या चल रहा है? तो दो सेकेंडरी मार्केट फेमस हैं, Bombay stock exchange and national stock exchange. और वो ऊपर जा रहे कि नीचे जा रहे तो उनके अपने इंडिकेटर या सूचकांक है, जैसे टेम्परेचर ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। इधर बीएसई का है सेंसेक्स जिसके अंदर थर्टी कंपनी को मॉनिटर करते हैं, निफ एनएसई का है निफ्टी जिसमें वो करीब फिफ्टी कंपनी को मॉनिटर करता है। अब ये जो सेंसेक्स और निफ्टी है ये क्या है, इसको बोलते हैं बेंचमार्क इंडेक्स। बेंचमार्क इंडेक्स वो काम कैसे करते हैं, कि मान लीजिए एशियन पेंट कंपनी का भाव जनवरी में 2700 से बढ़ के दिसंबर में 3500 हुआ, तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि पूरा शेयर मार्केट 30% चढ़ गया? जवाब है नहीं। One swallow does not make a summer. ये तो एक शेयर चढ़ा ना, बाकी 5000 और भी कंपनियां हैं, तो आपको बड़ा सैंपल साइज लेना होगा और फिर बोलो कि हाँ ये 10 कंपनियों का भाव चढ़ा है तो पूरा शेयर बाजार ऊपर चढ़ा है। तो चलिए हम तीन कंपनियां पकड़ते हैं, A for Asian Paints, B for Bharat Petroleum and C for Coal India. तो इनका क्या भाव चल रहा है, इनका एवरेज निकालो, मतलब divide by three, A plus B plus C divide by three, और जो नंबर आएगा तो हम कहेंगे ये इसका टेम्परेचर दिखा रहा है शेयर बाजार का, या ये एक सेंसिटिव इंडेक्स है to to gauge the overall trend और मूड ऑफ द मार्केट, तो इसको हम कहेंगे सेंसेक्स। पर इसमें एक तकलीफ है गिनती में, हमने इन तीन कंपनियों का सिंपल एवरेज लिया है। हम ये बोल रहे हैं कि मतलब ये सब एक समान है, जबकि ये नहीं है। इसमें कुछ कंपनियां ऐसी होंगी कि जिनका ज़्यादा फ्रिक्वेंटली ट्रेडिंग होगा, कुछ ऐसे कि जहाँ पर इन्वेस्टर ज़्यादा बड़े चाव से उसको खरीदता होगा। तो कुछ ऐसी कंपनियां होगी जिसका इकोनॉमी में दूसरों के मुकाबले प्रभाव ज़्यादा होगा, जैसे कोल इंडिया है तो कोयले से बिजली बनती है और बिजली से तो इकोनॉमी चलती है, तो एशियन पेंट्स के मुकाबले उसको ज़्यादा वजन होना चाहिए। तो हम जो सेंसेक्स नाम का ये इंडिकेटर निकालेंगे उसमें हमें वेट एवरेज निकालना चाहिए कि फॉर एग्जांपल एशियन पेंट्स को मैं वन टाइम्स वेट दूँ, भारत पेट्रोलियम को टू टाइम्स और कोल इंडिया को थ्री टाइम्स, और ये one plus two plus three मतलब सिक्स, तो डिवाइड बाय सिक्स करो। तो ये जो निकाला हमने एवरेज, ये क्या सिंपल एवरेज नहीं है, इसको बोलते हैं वेट एवरेज। तो सेंसेक्स में ऐसी तीस कंपनियों का वेट एवरेज निकालते हैं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी इंडेक्स है उसमें ऐसी पचास कंपनियों का एवरेज निकालते हैं, और उससे अपने को पता चलता है कि बाजार ऊपर गया कि नीचे। तो फिर एक्सचेंज ट्रेडेड फंड क्या होता है? एक्सचेंज ट्रेडेड फंड मतलब वो एक जात का पैसिव फंड है। वहाँ पर आप पैसा उसको डालो तो वो क्या करेगा, मान लीजिए सेंसेक्स में सिर्फ तीन कंपनियों को मॉनिटर किया जा रहा है, तो वो इन तीन ही तीन ही कंपनियों में पैसा इन्वेस्ट करेगा, और वो भी उसी रेशियो में जिस रेशियो में सेंसेक्स में उसको वेट असाइन किया है। तो एशियन पेंट्स में एक रुपया, भारत पेट्रोलियम में दो और कोल इंडिया में थ्री, इस रेशियो में जितना पैसा दोगे वो डिस्ट्रीब्यूट करता रहेगा। मतलब वो कोई दिमाग खर्च नहीं करेगा, नॉर्मल म्यूचुअल फंड वाला दिमाग सोचेगा अच्छा एशियन पेंट अभी दिवाली से पहले खरीदता हूँ उसका भाव ऊपर जाएगा क्योंकि लोग रंग ज़्यादा खरीदेंगे दीवारों के लिए। वो ऐसा दिमाग नहीं लगाएगा, वो सिंपली जो भी वेट असाइन है सेंसेक्स में उसी हिसाब से पैसा डालेगा। तो ये सब जो बने उसी को बोलते हैं एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। वो काम कैसे करते हैं कि सपोज इन्वेस्टर ने उसको छः रुपये दिए, तो वो ये तीन कंपनियों में सेंसेक्स के रेशियो में इन्वेस्ट करेगा और सामने इस इन्वेस्टर को वो एक एक्सचेंज ट्रेडेड फंड का यूनिट दे देगा जिसकी वैल्यू होगी सिक्स रुपी। फिर बाद में जब सेंसेक्स ऊपर जाएगा तो इनका प्राइस लिंक्ड होगा, तो मान लीजिए वो ऊपर गया तो ये भी छः का सात रुपया हो जाएगा, फिर आप किसी और को रीसेल करके बाहर निकल सकते हैं। तो इसलिए इसको बोलते हैं इंडेक्स एक्सचेंज ट्रेडेड फंड।
इसकी फीस नॉर्मल म्यूचुअल फंड के मुकाबले कम होती है, क्योंकि इधर वो दिमाग नहीं लगा रहा है। हालांकि इसका रिटर्न हो सकता है कि नॉर्मल म्यूचुअल फंड के मुकाबले थोड़ा कम हो, क्योंकि दिमाग नहीं लगा रहा है। आपको लॉन्ग रन में शेयर मार्केट हमेशा ऊपर जाता है, पर उसमें देरी भी लग सकती है। खैर, तो ये ऐसे इंडेक्स एक्सचेंज ट्रेडेड फंड हमने India का एग्जाम्पल दिया। तो सोचो ओवरसीज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में क्या होता होगा कि मैं टाटा म्यूचुअल फंड को पैसा दूं और वो जाके मान लीजिए अमेरिका में नास्डेक नाम का उनका इंडिकेटर चलता हो और उसके अंदर तीन कंपनियां हो, Apple, Google and Microsoft, one is to two is to three के रेशियो में, तो उसको वो उसी रेशियो में पैसा डाल देगा और उधर से जो रिटर्न निकल के आए बाद में वो मुझे मिलेगा। और सेबी ने इन पे पाबंदी लगाई है कि जो भी वन बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट का कोटा था वो 95% कंप्लीट होने आया है, तो अभी रुक जाओ थोड़े दिन के लिए, वरना फिर डॉलर महंगा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा करेंसी outflow अगर भारत से बाहर होने लगा तो। अब खिचड़ी मत करना। एक और भी मिलता जुलता कंसेप्ट है अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट। उसमें ऐसा है कि इंडियन लोग अमेरिका में इन्वेस्ट करने नहीं जा रहे हैं। कोई मान लीजिए अदानी कंपनी जो अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, नॉन अमेरिकन कंपनी, उसको अमेरिका के शेयर इन्वेस्टर से पैसा India में लाना है, तो वो मतलब समझो एंगल अलग हो गया। तो वो क्या करेगा, अपने शेयर्स अमेरिका की किसी बैंक को देगा, उसके मुकाबले American bank American depository receipt मतलब ADR नाम का इंस्ट्रूमेंट जारी करेगी, जिसमें अमेरिकन लोग पैसा इन्वेस्ट करेंगे, फिर वो उधर से डॉलर देंगे और इसको मिलेगा और ये अपना बिजनेस करे और पैसा जो भी प्रॉफिट हुआ तो डिविडेंड वापस रिटर्न करे। So that is a different thing. तो मतलब अदानी को अमेरिका से पैसा लाना था, जबकि यहाँ हमारा जो मुद्दा था ओवरसीज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, वो क्या है कि हम अपना पैसा अमेरिका को दे रहे हैं उनकी कंपनियों में इन्वेस्ट करने के लिए। खैर मित्रों, और भी अपडेट्स आते रहेंगे और आप तैयार हो जाइए इस रविवार को all India prelim mock test, मतलब जीएस के उसमें 100 सवाल होंगे, सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे की टेस्ट है, और सी सेट के 80 क्वेश्चन होंगे, साढ़े बारह से दो घंटे की वो टेस्ट है रविवार को। मतलब फुल लेंथ टेस्ट जैसा UPSC वो वाला एक्सपीरियंस चाहिए तो ये फ्री में Unacademy की तरफ से होने वाला है, और ऐसे और भी बहुत टेस्ट बाद में आने वाले हैं। Stay tuned for that, let's crack it.